और अब बात बारिश की जहां मधिप्रदेश में कई जिलों में बारिश का रेड अलर्ट है 21 जिलों में अति भारी बारिश का रेड अलर्ट जारी किया गया है विदिशार आयसें सीहोर नर्मदापुरम हर्दा गुना अशोक नगर में अति भारी बारिश को लेकर अलर्ट सिवनी में आज सभी स्कूल्स में छुटी घोशित कर दी गई है और मंगलबार को सिवनी में नो घंटे बारिश हुई थी और इस नो घंटे में 6.3 इंच बारिश दर्ज की गई है और आज भी कई जिलों में 21 जिलों में लगभग अती भारी बारिश की जानकारी मिल रही है गोपाल में भी जमा जम बारिश का दौर जारी है और ये अभी कुछ समय तक ऐसे ही बारिश होते रहने की जानकारी मिल रही है आपको बिताते हैं कि लगातार हो रही बारिश से कई जिले प्रभावित हैं और 21 जिलों के लिए तो अलर्ट भी जारी किया गया है सिविनी में सभी स्कूल्स में छोटी घोशित की गई है मध्यपदेश में भारी बारिश को लेकर रड अलर्ट जारी किया गया गुना आशोक नगर में भी अति भारी बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया गया और ऐसे में नदी नाले पूरी तरह से उफान पर हैं विदिशार, आईसेंस, यो, नर्मदापुरम, गुना, शोकनगर में अती भारी बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया गया है और आज सिविनी में स्कूल में छुटी भी गोशित की गई है, साति कही अन्य जिलो में भी स्कूल्स की छुटी गोशित कर दी गई हैं भारी बारिश को देखते हुए और कई बार पुल के ऊपर से बह रहे पानी में से भी हमने स्कूल के बच्चों को जाते हुए यहां इसी स्क्रीन पर तस्वीरों में देखा है क्योंकि लगातार बारिश का दौर अभी कुछ समय और जारी रहेगा तो देखना यह होगा कि आने वाले रोज में क्या स्कूल्स की चुट्टियां रहेंगी और इसका क्या प्रभाव रहेगा बात करेंगे हमारे सयोगी शैलिंद्र भदौरिया हमारे साथ भोपाल से श्रीनिवास चौधरी बालागाट से तो कृष्णा साहू मंडला से अपडेट देंगे फिलाल चलते हैं भोपाल में जहां इस वक्त जहमाजम बारिश का दोर जारी है शैलिंद्र बिल्कुल नाकेबल राजधानी भोपाल बलकि मद्द्रदेश के 21 जिलों में भारी बारिश का अलेर्ड जो है मौसम भाग ने जारी किया राजधानी भोपाल में भी पिछले 24 घंटे से लगातार बारिश देखने को मिले उसका नतीजा यह हुआ कि बड़े तालाब के जो है वो लवालाब हो गया उसके बाद भदबदा डैम और कलिया सोत डैम के गेट खोलने पड़े इस वक्त जिस तरीके से ब्राजधानी में बारिश हो रही है उससे जो है वो बड़े तालाब का जलिसतर लगातार बरता चला जा रहा है और देखिए लगातार जो बारिश से मद्रदेश के अलागाला गिस्तों से इस तरह की तस्वीरे सामने आ रही है कि लोगों को परिसानियों का सामना करना पड़ रहा है यही कारण है कि कुछ इलाकों में स्कूलों की छुटियां भी की गई है कारेला के समय में भी बदलाओ किया गया है तो तमाम जो इंतिजाम है वो परिसासनिकी तरफ से लगातार किये जा रहे हैं लेकिन जिस तरीके से हैवी रहन मद्रदेश में को मिला इससे यह जो इंतिजामात थे वो नाकाफी साबित हो रहे हैं हलाकि मौसन विबाग की माने तो यह तीन दिन का अलेट था आज इसका दूसरा दिन है लेकिन आने वाले समय में और दूसरे सिस्टम भी मद्रदेश में डबल अप हो रहे हैं जिसके चलते आने वाले स सितिया जो है मद्रदेश के कई हिस्तों में हो चली है जिससे कि लोगों को खासी परिसानियों का सामना भी करना पड़ रहा है जी और शैलिंद्र जो तस्वीरे ने दिखाई दे रहे हैं उससे साफ अंदाजा लगा जा सकता है कि बारिश का आलम क्या हो रहा है और बात करे श्रिवास चौधरी हमारे सेयोगी बालाघाट से मौजूद है उनके पास भी चलेंगे श्रिवास क्या सितिया फिलाल बालाघाट में बारिश की पाई निकला जा रहा है इसके साथ ही राजिव सागर जो बांध है उसके भी गेट खोले गए जिसके कारण वैनगंगा नदी 22 नदी और इसके सहाइक जो नदिया बाग नदी उन में जलस्तर बढ़ गया है और बाढ़ की इस्तिति कारण लगातार हर जगह देखा जा रहा घ आज एक दिन का सास की असास की सिबस्सी और नवदे विजाले में अवकास घोसित कर दी गया है साथ ही लेकिन सिक्षन कार के लिए टीचरों को जरूर आने के लिए बोला गया है इसके साथ ही आपको बता दू कि जो यहां पर प्राशाशन दोरा लगातार NDRF, SDRF की टीमों किनारे बसे हुए गाउं है उन गाउं को में अलर्ड जाली कर दिया है और साथ ही SDRM और तहसिलदार को निर्देश दिये गए हैं कि लगातार बाड़ पर आप नजर रखें और जितने भी गाउं सटे लोग है जहां पानी और बार के इस्थिती बन रही है वहां पे जो ल अगातार आपको बता दूँ कि 80 परिवारों को 350 से अधिक लोग को सुरचिक अस्थानों पर पहुंचाया गया है साथ ही जो कोटवार हैं पटवारी हैं और ग्राम सहायक हैं रोजगार सहायक इनको रातरी जागने के भी बात कही गई है क्लेक्टर मिला मिला ने क्यों भी करना है साथ में इस चीज़ बता दूँ आपको कि बाला घाट मुख्याले का लगातार लाजी बेड़सा करनापूर और अन्ले छेत्रों का संपर्ग भी टूर गया है क्योंकि जिस हिजाब से पानी लगातार बारिस गिर रही है बारिस कारें अस्तवेस और बाला बिल्कुर आशेश मंजिला में भी रैड अलट जारी किया गया है अभी कुछ दे पहले ही बारिस थमी हुई है लेकिन अभी रिम जिम रिम जिम बारिस चालू है हाला कि बताने चाहूंगो जो कल दिन बर बारिस जिसके चलते नरवदा नदी सहित जो आसपास की जो नदिय बंजन नदी थावन नदी इन पर भी उफान देखा गया सुर्पन नदी में उफान देखा गया जिसके करण यह निचले इलाके हैं वहां पर बार जैसे इस्तिती बने हुई है कई ओक घर तूट गए हुए हैं भी गए हुए हैं और इसके साथ ही हमने कई ऐसी भी पार करते हुए नजर आये थे इसके साथ ही नर्वदा नदी में उफान ने जिसके कारण पर प्रशासन है उन्होंने जो निचले इलाके हैं उन्हें पहाईलच जारी कर रखा और लोगों को खाली करने के निर्देश दिये हैं और जिस तरीके से राद भर जो बारिश होती रही है उसके कारण भी कई जगा बार की स्थिती बनी हुई आसीस बिल्कुल और ये स्थिती कुछ और दिन क्रिशना भी जारी रहने वाली है क्योंकि जिस तरह से अलर्ट जारी किया गया मौसम वबाग के तरफ से शैलेंडर ये निशित रूप से लोगों के लिए कि अब बड़कों पर पूलों पर पानी बहरा है मध्यप्रदेश और च्छतीस गर में भारी बारिश के बाद हर जगह यही नजारा है और कई जिले पानी पानी हो चुके हैं आफ़त में है जिन्दगी लोगों की आप देखिए एक रिपॉर्ट एमपी से लेकर च्छतीस गर तक आफ़त की बारिश जारी है भारी बारिश की वज़ह से नदी नाले उफान पर है पुल पुलिया डूप गए हैं सिहोर में पिछले तीन दिनों से रुक रुक कर लगातार बारिश हो रही है जिसकी वज़ह से जिले से होकर बहने वाले तम नदी नाले उफान पर है जमा जम बारिश के बाद जिले के कोला डैम का जलस्तर बढ़ गया है डैम का जलस्तर नियंत्रित करने के लिए डैम के दो गेट खोले गए हैं गेट नमबर 4 और 5 से 50-50 सेंटीमीटर पाने रिलीस किया जा रहा है बुरहानपुर में भारी शासन अलर्ट मोट पर है तटिय इलाकों में नदी के घाट पर SDRF की टीम को तैनात किया गया है निचले इलाके के लोगों को नदी के किनारे जाने से परहेच करने की सलहा दी गई है सिवनी में भी पिछले 12 घंटे से रुक रुक कर बारिश का दौर जारी है जिसकी वजह से जिले से होकर बहने बाली वैन गंगा नदी उफान पर है नदी का जलस्तर बढ़ने की वजह से लखन वाडा घाट पूरी तरह से डूब गया है जिसे देखते हुए आसपास के क्षेत्रों में अलर्ट जारी किया गया है लगतार जारी बारिश और नदी में आए उफान की वजह से लोगों का जीवन बुरी तरह प्रभावित हुआ है शहर के तिलक वाड और विवेकानन वाड की निशली बस्तियों में पानी भर गया है स्थानिय लोगों का आरोप है कि रेलवे के नाले का सही ढंक से निर्मान नहीं होने की वजह से बारिश का पानी उनके घरों में घुज गया है सिवनी से विधाएक दिनेश राय बाड प्रभावित इलाकों का जाइजा लेने पहुँचे और उन्होंने स्थानिय लोगों से बाच्ची भी की पैतुल के घोडा रोंगरी ब्लॉक में भारी बारिश से जिले से होकर बहने वाली तवान अदी उफान पर है लगतार बारिश के बाद सत्पूरा डाम भर चुका है डाम का वाटर लेवल मेंटेन करने के लिए डाम के साथ गेट खोले गए डाम से करीब 13,000 क्यूसक पानी प्रती सेकंड छोड़ा जा रहा है डाम से पानी छोड़े जाने के बाद 30 ए इलाकों में अलर्ट जारी किया गया है जबकि तवा नदी में उफान की वज़ह से नदियों का जलस्तर बढ़ गया है और साथ ही घाट डूप चुके हैं बालगाट जिले में पिछले 24 घंटे से लगातार बारिश का दौर जारी है जिसकी वज़ह से जिले से होकर महने वाले सभी नदी नाले उफान पर है कई जगहों पर बाल का पानी चड़क पर आने की वज़ह से दरजनों काउं का जिला मुख्याले से संपर्ख तूट चुका है भीमगाट डैम भी भर गया है जिसके बाद डैम के मुख्याले से संपर्ख तूट चुका है 36 गड़ भी भारे बारिश से बेहाल है रायपूर के डूमरत अराई में भारे बारिश से चार मकान गिर गए हालाकि हाथसे में कोई जन्हानी नहीं हुई शेहर के कई इलाकों में जल जमाव भी हो गया है पिछले कई घंटों से हो रही लगातार बारिश ने रायपूर को जलमगन कर दिया है जिसके बाद कमिशनर निरिक्षन के लिए निकले और अधिकारियों को जल भराव से निपटने के निर्देश दिये गए कुंडगाओं में भारी बारिश से धनौरा धुर्वा पारा पुलिया का रिटेन वॉल बह गया जिसके बाद केशकाल SDM और SDOP मौके पर पहुचे काकेर में भारी बारिश लोगों के लिए आफ़त बन कर आई है चारा मा ब्लॉक के सिरसिदा गाओं के नाले का पुल बारिश में बह गया इससे लोगों को कार न जाना मुश्किल हो गया दो बाइक सवार इसी नाले में बह गया हाला कि दोनों को सुरक्षित बचा लिया गया चारा मा ब्लॉक में महा नदी भी उपान पर है माहूत गाओं के स्कूल में पानी गुस गया है। परशासन ने स्कूलों में छुट्टी कर दी है। बड़द बाजार में तैसिल काराले के परीसा निभर चुका है। दिले में लगतार बारिश से कई जगों पर बार जैसे हालात बने हुए हैं। धंतरी में भारी बारिश से गंग्रेल बान भर गया है, बान में एक लाग अठारा हज़ार क्यूसेक पानी भर चुका है, अब बान से महा नदी में पानी छोड़ने की तयारी चल रही है, जल्धी बान के गेट हो ले जा सकती है, प्रशासन ने नदी के किनारे बसे गाउं मे मुनादी करवाई है, लोगों से साथान रहने को कहा गया है, कवरधा में भारी बारिश जारी है, कई गाउं टापू बन चुके हैं, शहर में पानी ही पानी है, लोहारा ब्लॉक के होलवा में घुटने तक पानी भरा हुआ है, लोगों को पानी में डूप कर आना जाना पील की है, ब्यूरो रिपोर्ट न्यूज एटीम